Aslam o Alikum, कैसे हैं आप? ठीक है, अपने आप को टाइम दे रहे हो, टाइम दिया करो अपने आप को। बार बार बोलता हूँ, अपने आप को टाइम दिया करो। साइकोलॉजी के मुताबिक अगर आप एक इमोशनल इंसान हो, और मेरे मुताबिक आप एक इमोशनल इंसान हो, अगर आप इमोशनल इंसान हैं, आप देखोगे आप अक्सर ऐसे इंसान के पीछे भागोगे जो इमोशनली अनअवेलेबल होगा। आप अपने केस को थोड़ा सा गौर से देखोगे, आप एक इमोशनल इंसान हो, आप फीलिंग्स रखते हो बहुत ज़्यादा, अगला जो इंसान है वो इमोशनली अनअवेलेबल है। मे बी कभी-कभी वो अवेलेबल हो जाता हो, कभी-कभी वो अनअवेलेबल है। जब अगला इंसान आपको इमोशनली अनअवेलेबल होता है तो याद रखिएगा मोस्टली आप उस इंसान के पीछे भागना शुरू कर देते हो, उसको ट्रेस करना शुरू कर देते हो, उसके पीछे जाना शुरू कर देते हो। अब यहाँ पे एक बात समझने वाली ये है कि खुदारा खुदारा इस बात को समझो कि जो भी बंदा आपको इमोशनली अनअवेलेबल हो उसके पीछे नहीं जाना। ये आपके ज़हनी सुकून, आपकी सेल्फ रिस्पेक्ट के लिए बड़ी लाजिम चीज़ है और आप इस चीज़ को कभी भी समझ नहीं पा रहे होते। आप भागते ही किसी के पीछे इस वजह से हो कि आप इमोशनल, इमोशनल मखलूक हो आप बहुत ज़्यादा, और वहाँ से आपको इमोशंस मिल नहीं रहे जिससे आप सेटिस्फाई नहीं हो पा रहे। आपकी तरफ से एक बहुत ही हैंडसम अमाउंट ऑफ इमोशंस जाते हैं, वहाँ से इमोशंस आपको मिलते ही नहीं, रिटर्न में मिल ही नहीं रहे, तो आप सेटिस्फाई नहीं होते, तो आप भागना शुरू कर देते हो। यहाँ से आप इन बातों को समझें कि खुदारा सम टाइम लोग आपको मैनिपुलेट करते हैं। जब आप इस चीज़ को समझोगे, इस गेम को समझोगे, तो आप मैनिपुलेट होने से बचाओगे अपने आप को कि लोग ऐसे मैनिपुलेट करते हैं, आपको इमोशनली अनअवेलेबल होके अपने पीछे लगा लेते हैं। तो आपने पीछे लगना नहीं है, ये जहन में रखो, पीछे लगना नहीं। एक दो दफ़ा रीजंस पूछे अगले से, लेकिन ऐसे किसी के पीछे लग मत जाओ। आप किसी के पीछे लगकर अपनी लाइफ को ख़राब करते हो और ऐसे करके आप कभी भी अगले को ठीक नहीं कर सकते, नेवर पॉसिबल। अपने आप को डैमेज करोगे, अगले को नहीं ठीक कर पाओगे, ना ही अगला बंदा जो है ना वो ठीक होगा। आप अपनी लाइफ को रिस्क में डालो, याद रखना, क्योंकि आपके इतने इमोशंस हैं, वहाँ से इमोशंस मिल नहीं रहे, आपकी लाइफ रिस्क में जाएगी, आपका सुकून बर्बाद होगा। खुदारा रुक जाओ। मैं ये नहीं कह रहा रिश्ता तोड़ दो, मैं ये नहीं कह रहा हर चीज़ ख़त्म करे, मैं सिर्फ इतना आपको बोल रहा हूँ कि आप जो है ना रुक जाओ, बस दैट्स इनफ। इमोशंस देने से रुक जाओ, बहुत ज़्यादा पीछे जाने से रुक जाओ। आप रुकोगे आपको सुकून आएगा, बहुत सुकून आएगा और आपको समझ आएगा कि मैं क्या गलती कर रहा था। और मेरे नज़दीक ऐसा बंदा बुज़दिल होता है, बहुत बड़ा बुज़दिल होता है।
जो किसी के दिल में इस इंटेंशन के साथ मोहब्बत जगाता है कि रिटर्न में उसको मोहब्बत नहीं देगा, और अगला बंदा उसने ऐसे ही आपके साथ किया है, आपके दिल में मोहब्बत इस इंटेंशन से जगाई है कि बस ये मेरे पीछे लगा रहे, मैंने उसको रिटर्न में मोहब्बत नहीं देनी, उसकी ये इंटेंशन थी। मेरे नज़दीक वो एक बुज़दिल बंदा है, बहुत बुज़दिल, जो जिसने ये हरकत की आपके साथ। और इस वक्त आप आपके दिल में मोहब्बत, प्यार, इज़्ज़त, एहतराम उसके लिए जाग गया, फीलिंग्स जाग गई, लेकिन वो बंदा साइड लाइन हो गया। अब आप पेन में हो, दर्द में हो, समझ नहीं आ रहा। वो बड़ा बुज़दिल बंदा है, उसने ये किया है तो अपने आप को हील करो मेरे भाई, और उसके पीछे ना लग जाओ। देखो एक बंदा बाइक पे है, आप उसके पीछे साइकिल पे लगे हुए हो, आपकी ये गलती, वो बाइक पे स्पीड दे रहा है, निकल जा रहा है, फिर वो आगे जाके थोड़ा रुक जाता है ताकि आप साइकिल से उसके करीब पहुंचो। जैसे ही करीब पहुंचते हो वो फिर बाइक को भगा लेता है, आप फिर पीछे जाते हो, फिर वो आगे जाके रुकता है। ये ऐसे आपके साथ गेम कर रहा है और आप उसके ज-, पीछे जा रहे हो, पीछे जा रहे हो। भाई रुक जाओ, रुक जाओ, आप साइकिल पे हो, आप उसको नहीं पकड़ सकते, आहिस्ता आहिस्ता जा सकते हो, पकड़ नहीं सकते। रुक जाओगे तो वो, वो क्या, किस, किसको भगाएगा अपने पीछे? वो खुद परेशान हो जाएगा कि ये बंदा आ क्यों नहीं रहा पीछे मेरे, तो वो बाइक को मोड़ेगा वापस। आ, आप यही मिस्टेक कर रहे होते हो। एक बंदे, बंदे अगले बंदे के इमोशंस, उसकी फीलिंग्स, उसको मज़ा आ रहा है आपको भगा के, और आप भाग रहे हो। भाई जब वो, उसको लगेगा कि एक भागने वाला ही मेरे पीछे नहीं है, तो सोचेगा ना, वो सोच में तो जाएगा। जब वो सोच में जाएगा तो पूछेगा आपसे, आपकी तरफ आएगा। तो ये हम मैनिपुलेट हो रहे होते हैं लोगों से, और आप हुए जा रहे हो, हुए जा रहे हो, हुए जा रहे हो, आपको समझ तक नहीं आता कि मुझे करना क्या है, क्या चीज़ें करनी चाहिए, क्या चीज़ें नहीं करनी चाहिए, नहीं समझ आ रहा, क्योंकि आप इमोशनल इतने हो, आपके इमोशंस जो है ना आपकी आई साइट को, आपके, आपकी अकल को ब्लाइंड कर देते हैं थोड़े देर के लिए, क्योंकि पर्दा पड़ जाता है इंसान पे, नहीं समझ आ रही होती कि है क्या, क्या करना चाहिए, तकलीफ़ होती, दर्द होता है। अच्छा, मेरे मुताबिक अगला इंसान ऐसा होना चाहिए जो आपको आपकी लाइफ में सपोर्ट करे, आपके मिशंस को सपोर्ट करे। डेफिनेटली आपकी लाइफ में कोई आपका एक लाइफ पर्पस होगा, क्योंकि पर्पस के बगैर लाइफ कुछ भी नहीं, प्रोग्रेस करना चाह रहे हो आप लाइफ में। अगर वो बंदा उसमें ही सपोर्ट नहीं कर रहा, उल्टा कह रहा है कि नहीं ये ऐसा होना चाहिए, ऐसा होना चाहिए, ऐसा होना चाहिए, तो मेरे नज़दीक तो वो बंदा आपके लिए ठीक। अगर वो आपको आपके लाइफ पर्पस में सपोर्ट करता है, मेरे नज़दीक बड़ा बेहतरीन बंदा, आपको अंडरस्टैंड करता है, बड़ा बेहतरीन बंदा है। आपसे सिर्फ पैसा निकलवाता है, मेरे नज़दीक बड़ा बुरा बंदा है।
बस पैसे की ज़रूरत होगी आपके पास आएगा। और मेरे पास ऐसे ऐसे केसेस आते हैं, मैं आपको क्या बताऊँ किस वे से किस तरीके से लोग लोगों से पैसे निकलवा जाते हैं। और अगला बंदा समझता है शायद ये बंदा इसकी फीलिंग्स है मेरे लिए, तभी तो आता है, मेरा फ़र्ज़ बनता है। तो भाई खुदारा लोगों को समझो कैसे मैनिपुलेट करते हैं, कैसे यूज़ करते हैं आपको, आ, और आप यूज़ हुए जा रहे हैं हुए जा रहे हैं, आपको समझ ही नहीं आती कि मैंने यूज़ होने से अपने आप को कैसे बचाना है। तो अपने आप को बचाओ, खुदारा अपने आप को बचाओ। और देखो ऐसे लोग ना मेरे नज़दीक स्पेशल नहीं होते, स्पेशल आप बनाते हो इनको। इस वक्त आपने उनको इतना स्पेशल बना दिया आपकी नज़र में, मैं कहता हूँ मैं कहता हूँ पूरी दुनिया को आपके सामने करना आपने नहीं, वो ही चाहिए। क्यों आपने स्पेशल बनाया उसको, आप उसी को चूज़ करोगे। स्पेशल बनाया आपकी फीलिंग्स ने, आपकी अटेंशन ने, आपके फोकस ने, आपकी नज़र में वो स्पेशल बन गया। मे बी वो इतना स्पेशल ना हो। तो आपकी तवज्जो, आपका वक्त जहाँ पे लगेगा उस चीज़ को स्पेशल बना देगा। अगर किसी पर आप आपका फोकस, आपकी अटेंशन नहीं लग रही, वो आपके लिए कॉमन बंदा बन जाएगा। जिस भी चीज़ पे आप आप देखो, आपने एक ना पौधा लगाया, सारा दिन आप उसकी खिदमत करते हो, सारा दिन, आपके लिए वो स्पेशल बन जाएगा। आप उस पौधे को हाथ भी नहीं लगाने दोगे कि नहीं ये पौधा है भाई, इसकी तरफ भी ना आना, बच्चे को नहीं भाई नहीं, क्योंकि आपका फोकस, आपकी एनर्जी उस पौधे पे लगी है बहुत ज़्यादा, आपके लिए वो स्पेशल बन गया। आपको देखो कि काफ़ी लोगों ने ना घरों में तोता रखा होता है, शौक का तोता या इस टाइप की चीज़ें होती हैं। उनको कहा जाए अगर एक करोड़ हमें हम आपको दें, दो करोड़ दें, आप दे दो, वो कहता है नहीं देना, क्योंकि उन्होंने स्पेशल उसको इतना बनाया होता है, फोकस लगा लगा के, एनर्जी लगा लगा के उनकी नज़र में वो चीज़ करोड़ों अरबों रुपए से ज़्यादा है। यही चीज़ मैं समझा रहा हूँ कि आपने फोकस ही इतना लगाया कि उसको आपने सबसे ऊपर कर दिया। फोकस को हटाओ, कहीं और लगाओ, चाहे सोफे पे लगा दो, ठीक है, तवज्जो कहीं और दो, आपका फोकस वहाँ से हट के किसी और चीज़ को स्पेशल कर देगा, चाहे वो पौधे हैं, चाहे वो आप कोई और चीज़ें रखते हो, कुछ भी है, रीडिंग है, सेल्फ ग्रूमिंग है, बहुत सी चीज़ें मौजूद है, वो चीज़ें स्पेशल बनना शुरू हो जाएंगी आपकी लाइफ, तो वहाँ से आपका फोकस हटना शुरू हो जाएगा। और मेरी बात याद रखना, ये ना हो कि अगला इंसान आपके रूह को नचोड़ कर रख दे, फिर आप समझ पाओ, आग लगा दे आपकी रूह को, फिर आप समझो कि ये क्या हुआ। खुदारा खुदारा समझो, पहले ही समझ जाओ तो ज़्यादा बेहतर है। जब कोई बंदा आपके अंदर आपकी रूह को आग लगाता है फिर आप समझते हो, उससे पहले नहीं समझते, उससे पहले नहीं समझ आता कि मैं क्या कर रहा हूँ।
इस वजह से इन बातों को, चीज़ों को समझा करो। मुझे उम्मीद है आपने इस वीडियो से कुछ ना कुछ चीज़ें ज़रूर सीखी होंगी। So thank you for watching this video. आखिर में मेरी आप सब लोगों के लिए दिल से दुआ है, अल्लाह आपको खुशियाँ दे और आपके सारे गम धो दे। आमीन सुम्मा आमीन। अल्लाह।